हाजिर हूं आप सभी लोगों के सामने एक बार फिर से excel के top 10 data analysis tricks और हैक्स के साथ। तो एक एक करके ये प्रोडक्टिविटी ट्रिक्स मैं आप सभी लोगों के सामने रखता हूं जो आपके डेली लाइफ में काम करने के दौरान बहुत ही अहम रोल प्ले करेगा। तो आप लोगों के सामने ये रहा प्रोडक्टिविटी ट्रिक्स नंबर वन। बहुत ही सिंपल से शुरुआत कर रहा हूं, कॉपी पेस्ट और अलग अंदाज में। ये रहा मेरे पास डेटा, इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो मैंने फॉर्मूला लगा रखा है, है ना, सिंपल डेटा नहीं है, किसी दूसरे सीट से मैंने फॉर्मूला को लगा रखा है। और मैं यहां से यहां तक के डेटा को सेलेक्ट किया, इसकी कॉपी चाहता हूं मैं दूसरे लोकेशन पे, बट एज अ वैल्यू या किसी अदर फॉर्मेट में। ऐसे सिचुएशन में देखते रहिए मैं क्या क्या कर रहा हूं। सेलेक्ट किया पहले डेटा को, पहला काम इसमें फॉर्मूला लगा हुआ है। अब इस बॉर्डर पे आइए और जब कर्सर का शेप इस तरीके से चेंज हो जाए, देख लीजिए कर्सर का शेप कैसे चेंज हो रहा है। जब इस तरीके से शेप चेंज हो जाए, राइट क्लिक कीजिए और अब फिर से नॉर्मल जो क्लिक होता है उससे आप मूव करिए इसको लेके, और जिस भी लोकेशन पे लेके जाना है वहां पे अब माउस का पॉइंटर छोड़ दीजिए। जैसे आपने छोड़ा देख लीजिए इस तरीके से आएगा, मूव हेयर, कॉपी हेयर। अब आपको जो काम करना है वो यहां पे कर सकते हैं उसी डेटा के साथ। हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए copy here as values only, format only, बहुत सारे ऑप्शन है आपके पास। तो मुझे चाहिए कॉपी here as value. ये रहा आपके सामने डेटा, ये आज वैल्यू कॉपी यहां से उठ के आया, देख लीजिए है काम की चीज, सिंपल कॉपी पेस्ट टेक्निक। अब इस डेटा और चार्ट को देखिए, इस डेटा के बेस पे मैंने चार्ट बना रखा है, लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ सिलेक्शन के टाइम पे मैंने टारगेट तक लिया है। दैट मींस ये अचीव्ड वाला जो है वो वैल्यू लाना बाकी है। तो एक तो तरीका हो सकता है कि मैं यहां से अगेन राइट क्लिक करूं, सेलेक्ट डेटा में जाऊं और वहां से एनहांस करूं रेंज। दूसरा तरीका क्या हो सकता है, उससे आसान और अगर फास्ट काम करना है तो यहां से इसको सेलेक्ट कॉपी कर लिया, कर्सर इस पे रखा, इस चार्ट के ऊपर पेस्ट कर दीजिए, तब भी हो गया। ठीक है, डेटा कॉपी और चार्ट पे कर्सर रख के पेस्ट, तब भी हो गया। तीसरा तरीका उससे भी आसान, चार्ट पे अगर मैं कर्सर रखता हूं तो मेरा सिलेक्शन अभी कहां तक है, यहां तक है ना, बस यहां से आगे एक्सटेंड कर दीजिए डेटा जहां तक होगा वो चार्ट में ऐड। साथ के साथ इस डेटा का या चार्ट का मैं सेपरेट कॉपी भी चाहता हूं तो ये चार्ट सेलेक्ट किया, कंट्रोल प्रेस कीजिए और ये रहा मूव करके जहां पे चाहिए कॉपी। अगर ये काम डेटा के केस में भी कर सकते हैं, सेलेक्ट किया और यहां पे कर्सर रखिए, जब ये शेप चेंज हो जाए तो कंट्रोल प्रेस और जहां पे चाहिए अगेन उसकी एक कॉपी और।
मैंने आप लोगों को कन्वर्ट टेक्स्ट टू नंबर इसके कई सारे शॉर्टकट भी सिखा रखे हैं और कई सारे मेथड भी सिखा रखे हैं। उन मेथड से अलग एक मेथड और बताना चाहूंगा और फास्ट काम करने के लिए। यहां पे अगर इसको मैं सेलेक्ट करूं, ये अभी दिखने में वैल्यू है बट एक्चुअल में तो है टेक्स्ट, तो अगर मैं इसको नंबर में कन्वर्ट करना चाहूं तो सेलेक्ट करके ऑल्ट डी ई एफ नहीं हुआ, जबकि हो जाना चाहिए शॉर्टकट से। अब इसी डेटा को मुझे टेक्स्ट टू नंबर में कन्वर्ट करना है, जो अभी मैंने शॉर्टकट से अप्लाई करने की कोशिश की बट हुआ नहीं था। तो आप क्या कीजिए, कहीं भी कर्सर रखिए, ब्लैंक सेल को कॉपी कर लिया, ब्लैंक सेल को कॉपी कर लिया और इस डेटा को सेलेक्ट सेलेक्ट कर लेने के बाद पेस्ट स्पेशल में चलते हैं और पेस्ट स्पेशल में जाने के बाद यहां पे आपको करना है ऐड, ओके बटन पे प्रेस। तो ये ऐड क्या किया, हो ये तो नंबर में कन्वर्ट कर दिया। क्यों? ये जो ब्लैंक सेल है उसको जीरो कंसीडर करेगा। तो यहां पे एड्रेस लिखा हुआ है, मुझे इसको अनस्टैक करना है, इस डेटा को अनस्टैक करना है किस तरीके से, तो एड्रेस यहां आ जाए, सिटी उसका यहां आ जाए और स्टेट उसका यहां आ जाए, एक का नहीं सबका, ठीक। तो कैसे करेंगे वो देखिए, मैंने क्या किया, पहले ये जो एड्रेस है एक सेल के लिए बस कर देते हैं, इक्वल टू इसके बराबर कर दिया, फिर इस सेल में आ जाइए इक्वल टू ये इसके बराबर कर दिया, और फिर इस सेल में आ जाइए इक्वल टू ये यूपी, ये ले लिया। उसके बाद इस डेटा को सेलेक्ट और यहां से इस पे कर्सर रख के यहां से यहां तक ड्रैग करके कॉपी कर दीजिए, हो गया। अब आपका डेटा इस तरीके से दिखने लगा और जब इस तरीके से आपका डेटा दिखने लगा है, अब मेरा काम आसान। Control G, go to special पे चलते हैं। स्पेशल में जाके यहां पे सेलेक्ट कीजिए ब्लैंक, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ किसको सेलेक्ट कर लिया उसने, ब्लैंक को। कंट्रोल माइनस, कंट्रोल माइनस मुझे रिमूव करना है। जैसे ही कंट्रोल माइनस आपने प्रेस किया, इस तरीके का डायलॉग बॉक्स आएगा, ये वाला आ गया, और यहां पे आप कर देंगे shift cell up, okay button पे प्रेस, और अनस्टैक होके डेटा आपके सामने बिल्कुल बेहतरीन अंदाज में हाजिर है। और ये data analysis में बहुत ज्यादा यूज करते हैं हम लोग डेली लाइफ में। चलिए तो अगेन एक और मेथड से डेटा को अनस्टैक करने की कोशिश करते हैं। यहां पे उसी टाइप का डेटा है और मैं अगर अनस्टैक करना चाहूं, मैं यहां पे कुछ भी लिख देता हूं वर्ड, कुछ भी, ये वर्ड आप कोई भी एसोसिएट कर सकते हो, और सेल का रेफरेंस उठा लीजिए, ए वन में है ना वो डेटा, ठीक है। उसी तरीके से ये डेटा ए टू में है और ये हो गया हमारा ए सिक्स, ले लिया। इस तरीके से सेल का रेफरेंस एक तरीके से लिख देने के बाद आपको ये दोनों सेल को सेलेक्ट कर लेना, रेंज को सेलेक्ट कर लेना है, और जितना डेटा आपका कितना है पंद्रह तक है ना, बस ले लिया, ए फिफ्टीन तक है हमारा डेटा।
ये ले लिया। अगर और भी रहता तो और भी रेंज सेलेक्ट कर लेते। और सेलेक्ट कर लेने के बाद control H find and replace, इसमें से मुझे किसको बदलना है जी, तो इनको बदलना है और बदल के क्या करना है, बदल के कर देना है इक्वल टू। तो क्या लग जाएगा, equal to A one, equal to A two, equal to A three. तो करेगा क्या, मुझे बताने की शायद जरूरत नहीं है, आपको पता चल गया होगा ये करेगा क्या। ये रहा आउटपुट आपके सामने और ये बहुत बेहतरीन मेथड अगेन। चलिए एक फाइंड एंड रिप्लेस का और एग्जांपल हो जाए। यहां पे देखिए आपके सामने ये जो डेटा दिख रहा है इसमें कंप्लीट पाथ है मेरे पास, फाइल का पूरा पूरा पाथ दिया हुआ है कि कौन से ड्राइव के अंदर, किस फोल्डर के अंदर कौन सा मेरा फाइल रखा हुआ है। मैं सिर्फ यहां पे अब फाइल के नाम का लिस्ट चाहता हूं, उसका जो लोकेशन है उससे मुझे जरूरत नहीं है। ऐसे सिचुएशन में, ऐसे सिचुएशन में हम लोग क्या करना चाहेंगे, सेलेक्ट कर लिया गया, कंट्रोल एच, अगेन मैं फाइंड एंड रिप्लेस की बात कर रहा हूं, इसको हटा दिया गया जो हमने लास्ट में क्वेश्चन में किया था। और यहां पे फाइंड किसको करना है, यूजिंग वाइल्ड कार्ड, स्टार के साथ अगर मैं बैकस्लैश को फाइंड कर लूं, स्टार के साथ बैकस्लैश को फाइंड करते हुए रिप्लेस विद नल, तो आउटपुट की आप क्या उम्मीद करते हैं, वही उम्मीद करते हैं जो आप चाह रहे थे। ये रहा आउटपुट आपके सामने, देख लीजिए, है काम का। अब इस डेटा सेट में से ब्लैंक रो जहां जहां है उसे मैं रिमूव करना चाहता हूं, ना कि जहां जहां ब्लैंक सेल है। ध्यान रहे ये ब्लैंक रो है और वो भी सीक्वेंस में नहीं है कि दो के बाद या चार के बाद, कहीं भी है ब्लैंक रो। तो इसमें से जितने भी ब्लैंक रो हैं वो डिलीट होना चाहिए, ना कि ये ब्लैंक सेल। ये ब्लैंक सेल जहां जहां है वो डिलीट नहीं होना चाहिए, जैसे देख लीजिए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करना चाहेंगे, एक मेथड अपनाना चाहता हूं मैं। यहां पे एक पास कर देता हूं हेल्पर कॉलम, छोटा सा काम, और यहां पे एक फंक्शन पास कर देना चाहता हूं काउंट ए, हो गया काउंट ए, और यहां से ले लिया हमने ये रेंज, ब्रैकेट बंद, एंटर। तो ये क्या बता दिया, इसने बता दिया सबका अकरेंस, लेकिन जहां पे रो ही ब्लैंक है वहां पे वो अकरेंस में क्या दिखाएगा हमें, जीरो। और अब मेरा काम आसान होता हुआ नजर आ रहा है। मैं यहां पे सेलेक्ट और डी एफ एफ फिल्टर लगा देंगे, और फिल्टर लगा देने के बाद इसमें से जीरो वाले को यहां से सेलेक्ट, कौन सा, सिर्फ जीरो वाला सेलेक्ट, ओके बटन पर प्रेस, और जीरो वाले को उठा के यहां से कंट्रोल माइनस रिमूव, और वापस चलिए तो जरा आपने फिल्टर हटा के मेरे हिसाब से डेटा आपके सामने आ गया है, और अब इस हेल्पर की भी जरूरत नहीं है। देख लीजिए काम का लग रहा है। ये सब ऑफिस में काम करने के दौरान फास्ट स्पीड अप करने के लिए होता है यूज।
अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, इस डेटा में मुझे कॉलम को स्विच करना है। जैसे कि प्रोडक्ट है तो वो अचीव्ड के बाद दिखे या स्टेटस पहले चला जाए, टारगेट पहले चला जाए, मतलब कॉलम को स्विच करना है। ऐसे सिचुएशन में मैंने आप लोगों को हॉरिजॉन्टल सॉर्ट के थ्रू एक मेथड बता रखा है, आप लोग चाहें तो इसका वीडियो देख सकते हैं, सॉर्ट एंड फिल्टर प्लेलिस्ट के अंदर ये मैंने अप्रोच बता रखा है, ये मैं नहीं बताना चाह रहा हूं। अब उससे ज्यादा आसान मेथड कर लें तो यहां पे क्या करना है, या तो आप पूरे कॉलम को सिलेक्ट कर लें, कॉलम सेलेक्ट कर लिया, मान के चलते हैं ये मुझे इधर से इधर स्विच करना है, सेलेक्ट कर लीजिए और यहां पे आइए, ये जब इस तरीके से आपको दिखे ये कर्सर जब इस तरीके से दिखे, अब आप शिफ्ट बटन प्रेस कीजिए और शिफ्ट बटन प्रेस कर देने के बाद आपको जहां पे लेके जाना है देख लीजिए, शिफ्ट बटन प्रेस कर रखा है मैंने, ध्यान रहे, ठीक है, बस मूव कर दीजिए। या दूसरा तरीका, अगर आप कॉलम भी नहीं सेलेक्ट करना चाहते हैं तब भी हो जाएगा, यहां पे सिर्फ डेटा सेलेक्ट करके भी आप वैसे ही जब इस टाइप से बॉर्डर आ जाए तो शिफ्ट बटन प्रेस और जिधर मूव करना है ये देखिए, जब इस तरीके का आ जाए तब आप उसको छोड़िए। अगर आप लोगों को रूटीन वर्क के दौरान कमेंट की जरूरत बार बार होती है तो एक तो तरीका है राइट क्लिक करके इंसर्ट कमेंट या न्यू कमेंट, लेकिन आप उतना मेहनत नहीं करना चाहते हैं तो शिफ्ट के साथ F2 प्रेस कीजिए, शिफ्ट और F2 प्रेस कर दिया, ये कमेंट लग गया आपको जहां भी लगाना है, ठीक है। और इसी कमेंट को अगर मुझे रिमूव करने की जरूरत है तो अगेन मैं क्या करूंगा, उसी कमेंट पे कर्सर रखा, शिफ्ट के साथ अगेन F2 प्रेस, अब escape button press, escape, escape button press और अब डिलीट पे हट गया। उसी तरीके से आप लोगों को सामने कुछ नंबर्स दिख रहे हैं, एक्चुअल में ये नंबर्स नहीं है, ये डेट है, है ना। तो मुझे इन नंबर को डेट में कन्वर्ट करना है और बाद में फिर उस डेट को मुझे नंबर में कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए आप दूसरे मेथड आपने किया है और आपने सीखा है। मैं बहुत ही आसान शॉर्टकट मेथड बताने जा रहा हूं। सेलेक्ट किया डेटा को, किसमें कन्वर्ट करना है, डेट में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए कुछ नहीं करना है, सेलेक्ट ऑलरेडी है, कंट्रोल शिफ्ट और थ्री प्रेस कीजिए तो ये रहा डेट। और अगेन मुझे इस डेट को अब क्या वापस उस नंबर में कन्वर्ट करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट और टिल्ड, आपका वापस नंबर में convert, control shift plus tilde. ऐसा मैं उम्मीद करता हूं कि ये data analysis प्रोडक्टिविटी ट्रिक्स आपको काम के लगे होंगे और काम की एफिशिएंसी को इंप्रूव करने में जरूर हेल्प करेंगे। इस उम्मीद के साथ आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी न किसी वैल्यू एडेड कंटेंट के साथ जो आपके करियर पाथ में एक कदम आपको आगे की तरफ ले जाने में हेल्प करे। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you दिल से।